ओके हमने अपना यह system यह roll number generator FSM design कर लिए तो अब मारा next target यह है कि इन तिनों blocks कमबाइन करना इस timer को इस roll number वाले को और मुल्टिप्लक्स 7Segments वाले को और उससे जो मारा बनेगा system वो यह बनेगा अब क्योंकि यह टॉप लेवल मॉडल है इसके अंदर सारे कोडिंग फाइल्स हम इनके लूड करेंगे यह वाली भी और जो यह अभी जनरेट की है यह वाली भी इसको अब क्लोज कर दिते हैं झाल झाल अब हम अपनी फाइल्स को आड़ करेंगे जो प्रिविएस सारी फाइल्स है उनको उसके बाद नई फाइल एक जिनरेट करेंगे आड़ करेंगे झाल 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 इसकी सारी इंपूट्स और ओर्पूट्स होई है जो टोडियल 3 में हमने डिस्प्ले रोल नंबर वला सिस्टम डिजाइन किया ता जेस्ट एक एक एक्स्ट्रा डिरेक्शन की तो मैं उसी फाइल को दोबारा यूज कर लेता हूं एक्टोरियल 3 से झाल क्लोग रिसेट होई है और अब देखें आप इसकी एक डिरेक्शन एक्स्ट्रा आरी है इसमें अब नहीं है कि हमारे नंबर्स अब आटमेटिकली जिनरेट हो रहे हैं सागे टुजी और एन भी है इसकी भी हमें जूरत नहीं है अब यह मारा पॉप लेवल मड्यूल है इसमें हमने यह तीन कॉनेक्शन करने हैं सबसे पहले टाइमर सर्कृट है तो यह भी हमने देखा था कि किस तरह इसको इंक्लूट करने हैं तो मैं इसको ट्रोरियल 3 से कॉपी कर लेता हूं और एंड साइकल्स यह थे इसकी अब क्योंकि हमने यह पॉइंट मिली सेकंड का डिले था अभी हमें चाहिए वन सेकंड का तो वो था उसकी वैलियू यारती है हंडर्ड और अगे सिक्स जीरोस तो मैं इसको कॉपी करके यहां पे रह लेता हूं उसके बाद हमने यह कंट्रोलर रोल नंबर जो अभी हमने डिजाइन किया है इसको इंस्टेंशेट करने यह वला तो यहां से इसको कॉपी कर लेते हैं यह वह स्टेट मशीन है जो मारा रोल नंबर जनरेट कर रहे हैं और यह दिखें इसमें। जो टािमर सर्कृट है अब इसमें क्योंकि हमने इंस साइकल सेट की applies only तो बने इसकी ऋपुटे टाइबर अटरी पल्स तो इसको मैं उपर पहले वायर टाइबिफाइन कर देता है। वाहर टाइमर पल्स तो पहले से यहां पर इसकी क्लाग भी इन पुट आगी रिसेट भी आगी डिरेक्शन भी आगी और रोल नंबर अच्छा विश्ट में हमारे हमारा जो रोल नंबर है यह स्टेट मेशीन से यहां से रोल नंबर आ रहा है तो अब यह 32 बिट का एक नंबर होना चाहिए तो मैं इसको यहां पर रोल नंबर डिफाइन कर लेता हूँ इसको नेम देना है फैसके ने यूटूर अब हमने यह टाइमर पल्स यहां से जनरेट की और इसकी टाइमर पल्स पे इंपुट दे दी अब यहां से जो रोल नंबर आ रहा है वो मल्टिप्लेक्स सेवन सेग्मेंट पे अप्लाई करने है यह वाला इसको उठाए यह से कॉपी करें तो यह मैं ट्रेटोरियल 3 में डिजाइन किया था इसका काम क्या है कि यह 32-bit इंपुट लेगा उसको डिस्प्ले कर देगा तो यह अब इसकी 32-bit इंपुट है इसकी जगह मैं यह रोल नंबर अप्लाई कर रहा है अब इसकी मुझे जुरुत नहीं है इसकी मुझे जुरुत नहीं है तो पुझे टू वाइस डिफाइन करने पड़ी है एक टाइमर पल्स के लिए और अब यह जो टाइमर पल्स है अब यह एक सेकंड के बाद आएगी वन सेकंड के उसके नंबर अफ लॉक साइकल से बढ़ा दिये सेक ए-to-जीवी आ गया, अटपुट पे आन आ गया रोल-नंबर इस एफ-एसम से जनरेट हो रहा है और इसकी इंपुट पर जा रहा है एक दवा सेंतिसाइज करके देख लेते हैं कि इसमें कोई एरर वगएरा तो नहीं है तो यह successfully completed है इसमें कोई एरर नहीं है इसकी स्केमेटिक डियाग्राम एक दफ़ा देख लेते हैं तो यह इसे सर्किट जिनरेट हुआ है तो आप देख सकते हैं कि क्लॉक और डिरेक्शिन कॉमन है हमारा यह टाइमर सर्किट है यह वन सेकंड की पल्स जनरेट करेगा और इसकी जो टाइमर पल्स है वो रोल नमर जनरेटर एफ एसम के इंपुट पर जाएगी और रिसेट और यह क्लॉक सब का कामन है अब यह रोल नमर जनरेटर एफ एसम यह रोल नमर जनरेट करेगी यह रोल नमर जनरेट करनेगी और यह वाला सिस्टम के अंदर हमने डिजाइन किया था यह क्या करता है यह 32-bit वेक्टर इंपुट लेता है वैल्यूज और उसको आठ सेवन सेग्मेंट को पर डिस्प्ले कर देता है और इसकी जो आउटपुट सेगे टो जी हो हमने सेवन स एटू जी पर कुनेक्ट करनी है और इसकी जो ओटपुट एएन है वो सेवन सेग्मेंट के जो कंट्रोल पीन से वहां पर कुनेक्ट करनी है तो आप देख सकते हैंगी जो हमारा फाइनल सेक्ट जनरेट हुए है वह एक्जेक्टली मारी इस ब्लॉक डियाग्राम के अब मुझे इसको मैं सिमुलेट ही करूंगा इसको फाइनल डिरेक्टली टेस्ट करूंगा तो उससे पहले इससे पहले कि मैं इसको टेस्ट करूं मुझे इसकी एक्सडीसी फाइल जनरेट करनी है कि बाdro 가지고 मैं सिम stay है अब इस XDC में अगर आप नोट करें तो यह सेम XDC फाइल बनेगी जो टुर्टोरियल 3 में दें क्योंकि AN भी आ रहा है हमारा सागेट जी भी भी आ रहा है रिसेट रूक भी आ रहा है सिर्फ एक आ रहा है एक्स्टा डारेक्शन तो मैं XDC फाइल जो टुर्टोरियल 3 के अंद कि यह अब आटोप्रमेटिक के लिए मेरे उसे अगेट जी वाले एन वाले सिग्नल से साइन होगे अचाहिए इसमें नाम नहीं है तो एक स्विच मुझे चाहिए था यह स्विच जीरो है इस पर मैं जो है स्विच जीरो मैं उस पर डारेक्शन रख लेता हम अपनी यह जो डारेक्शन इन्पुट है इसको यहां पर स्विच जीरो पर अटैच कर लेता है अटैच होगी एन से अटो जी भी हो गया डारेक्शन को भी मैंने साइन कर दिया स्विच जीरो पर और एक लॉग भी डिफाइन होगी मेरी एक्सटीसी फाइल भी अब जाए रेट होगी है तो मैं अब एक दफा डारेक्टी ट्राइ करता हम कर यहां से बिट स्ट्रीम अग जर्टे पर जणरेट होगी है झाल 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 इस फाइल मैं अपना बोर्ड कुनेक्ट करूँगा बोर्ड कुनेक्ट करने के बाद ये बीट स्ट्रिम फाइल उसके दर अप्लोड करूँगा और बाकि जो नेक्स्ट प्रैक्टिकल डिमांस्टेशन की वीडियो है आअधिए प्रटिकल ये पन्वाइल से रिकार करूँगांगा अखेशन की प्रचाइए अपक्ट़ करूआए अधियों की अग्र Czy झाल झाल